अश्ट विनायक की अगली कतल, सिध्धी टेक के प्रभू सिध्धी विनायक की सृष्टी के आरंब के फूर्थ, उन्होंने मुझे दर्शन देकर सिध्धियां प्रदान की थी अब मुझे ये बताने की कृपा करें, कि मेरे जन्म का उद्देश क्या है शीगर आपको उसका भी ज्यान हो जाएगा, इसके माध्यम बनेंगे वो, जो इस आकाश कंगा के दूसरी और आपकी प्रदीक्षा कर रहे हैं और वो भी अपने होने का उद्देश आपके माध्यम से ही जानेंगे, संसार जिन्हें ब्रह्मदेव के नाम से जानेगा ए जन्मदाता, ए प्रभू, शीगर आकर मेरी रक्षा के जिए, ए पालनहार, तुरंट आईए मेरी रक्षा के लिए पालनहार, तो ये मेरा कर्तव्या है, मेरे होने का प्रयोजन है ये दोनों कौन हो, जो भ्रह्मदेव के और बढ़ रहे हैं आओ, हमारा भोजन बना ये दो, तो मैसा नहीं कर सकते, अच्छा हुआ, तुम भी आ गए अब दोनों ब्राताओं में, भोजन बाजना नहीं पड़े हैं और फिर मैं बार बार भिन अस्तरों से उन पर प्रहार करता रहा, वो आहत हुए इन तो फिर कुशल भी हो गए और धीरे धीरे उन पर वार करना कठिन होता गए उन खरी मित पर दोले को अबार रस और अन्त करहस्या है क्या कारण है कि मैंनکा अन्त नहीं कर रहा हुए लगता है हमारा वत करने की शक्ति नहीं जुटा सके हो तुम प्रभू ने कहा था देवी आदि शक्ति के ध्यान से पुंद लिनी के शेष चक्र भी जागरत होने लगते लगता है प्राजे सिवकार कर ली तुम ने हे देवी आदि शक्ति मुझे पूर्ण रूप से अपनी कुंद लीनी जागरत करने में सहायक बनिये और कृपा कर मुझे संकेत दीजिये मैं इन दोनों का अंत कैसे करूँ पालल हर क्या कर रहे हैं ते रुक क्यों गए अपनी रक्षा क्यों नहीं कर रहे हैं हे देवी जग का पालन करने में इन दुष्टों का संगहार करने में मेरी सहायता कीजिये में महा माया देवी आदी शक्ती की हिस्वा रूप हूँ मैं आपकी सहायता को लगी मधू, केटम, महा माया माया भी देदी और उससे मुक्ती भी तुम्हारी भूख मुक्ती से ही मिठ सकती है प्रणाम देवी महा माया मेरा माज दर्शन कीजिये उज़े बताईए कि मैं क्या करूँ मांगी है समय आने पर उचित वर्दान मांगी है और मुक्ती तान से मिलती है इतने साहस से जो तुम दोनों से जुझ रहे है उन्हें मन चाहाँ वर्दान देदो तुमने इतने पर्यास किये और हर बार असफल रहे फिर भी प्राजे स्विकार नहीं की इसे लिए हम तुमें एक मन चाहा वर्दान देना चाहते है संकोच मत करो जो मांगना चाहते हो मांगो तो वर्दान दो मुझे तुम्हारी मृत्यों मेरे हातों ही होगी तुम्हारी मृत्यों तुम्हारी हातों होगी इन तु यहां नहीं इस अनंद इस्थान पर नहीं तुम हमारा वद्व वही कर सकोगे जहां जल नहीं होगा स्बेट कर सक शुम्हारी मृत्यों देशल स्वारी मृत्यों तुम्हारी मृत्यों होगी यह क्या करना जा रहा है जिए आखे, जो वहिए चाहती हो जो थैस्म Значит अबना तु मनंस्थान में आए नानन सागर मतर अब तुम मेरे तन पर स्थित हो जहां जल नहीं है आननना उख पर स्थित नहीं एह कर तुम मेरे पानाः आप ही महा विश्व के आधार हैं संसार की उत्पत्ती का बीच आपसे जन्मा है सुन्दर्ता की प्रती आपकी इस रचना को प्रित्वी कहा जाएगा स्रिष्टी इसी पर आधारित होगी यहीं जीवों की उत्पत्ती होगी आप ही उसे रचेंगे और सृस्ष्टी के रचेटा ब्रह्मदेव कहलाएंगे मेरे होने का उद्देश्य देखर आपने मुझे क्रतार्द कर दिया पालनहार और इस प्रकार मैं जगत का पालनहार बना और ब्रह्मदेव उसके रचेटा और उन्होने स्रिष्टी को रचा और फिर प्रत्वी पर यहां सिध्धी टेक पर आपको सिध्धी प्रदान करने वाली प्रतिमा को आपने यहां स्थाप्वित किये प्रिये यदि हम पूरी निष्था से अपना उच्छत मार्ग ढूंडें तो भगवान केवल हमारी सहायता ही नहीं करते हैं हमारा मार्ग दर्शन कर हमें जीवन का उद्देश्य भी ग्याद करवाते हैं और वो भगवान है परम भ्रम जिनका ना आदी है ना अन्त वो सर्वोच्य स्थान पर स्थित रहने वाले प्रभू महा गर्णा दिपती है स्वामी स्रिष्टी के आरंब से भी पहले प्रभू ने ही आपको सिध्या देकर आपको आपके उद्देश से परिचित कराया तो अब भी जिस यात्रा में उन्होंने हमें भेजा है उसे पूर्ण करने में भी वही हमारी साहायता करेंगे प्रभू मुझे आशिरवाद दीजी मैं शीक्र ये यात्रा संपन करूँ और मुझे मा कहकर पुकारने वाली मेरे मातरित्व कपोन कर मेरी ममता का सुख भोगने वाली संतान मुझे भी शीक्र मिले किंदु देवी माता पिता का संतान के प्रती बड़ा दायत्व होता है संतान का मार्ग दर्शन कर उसे योग्य बनाना इसलिए देवी आपकी मा बनने की लालसा से आरम हुई इस यात्रा के अगले चरण में मंदिरों की कथा से संसार को संतान का ध्रान रखने के लिए दो बहुत बड़ी सीख मिलेंगी इसलिए अब आपको अपने अगले गंतवे बल्लालेश्वर मंदिर की ओर बढ़ना चाहिए चिंता कितनी भी बड़ी हो इस दिव्या और भव्य मंदिर में आने के बाद वो छोटी होकर जीवन से दूर हो जाएगी यहां की उर्जाही ऐसी है इतने साधारण प्रभु की दिव्या आभा तो अनुपम है है ना स्वामी दिव्यता किसी बाहरी आवरण पर निर्भर नहीं करती प्रिये सच मच साधगी में भी दिव्य हैं प्रभु यहां तो इनका नाम भी साधारण है बल्लालाल बल्लाल और उनके इश्वर की कथा का संबन तो एक सफल व्यापारी से था कल्यान अरे थोड़ी शीगरता दिखाओ भईया थोड़ी प्रतिक्षा तो करने होगी बोलादाज जी भूड़ा धीरज रखिया आपको आपका जामान अवश्चे मिलेगा लीजी यह लोग ताल चावल और गुड़ देदो कल्यान भईया था कल्यान जी अरे तोल थोड़ा इदर उदर होने दो गया नहीं मेरा नाम कल्यान अवश्च है लेकिन मैं लोगों का कल्यान करने के लिए आने बेटाओ भई उझे अपना व्यापार बढ़ाना है ना कि दुबाना है इनि रूं रूं और कल्यान का यापार में सफलता का मंत्र है न एक मुद्रा आधिक véhicुरा इतना दन जोड़कर करोगे क्या कल्यान जी और पिर आखिर है कौन तुमारे बात चोइस धनगा और फिर संतान होती, तो इस परिक्ष्रमका अर्थ होता ना। और फिर धंतो चंचल है, आज इसका तो कलुस का… और फिर जीवन का वास्च्विक धंतो संतान ही है। लेकिन संतान को पालने के लिए भी तो धन चाहिए' न वोलादास। तो पहले ठन कमाया, अब ही इश्वर की कृपा से संतान भी प्राप्त हो सत्य कह रहे हो कल्यान जी, आशा का त्याख कभी नहीं करना चाहिए, फिर चाहें बाल ही क्यों ना पकने लगें अरे, इंदुमति तुम यहाँ इंदुमति भावी यहाँ, जोदी मुझे गयात होता कि भावी यहाँ है, तो मैं ऐसे कड़वे बोल कभी ना बोलता आप अपने काम में जितने निष्ठा और अनुसाशन का परीचय देते हैं, उतनी भोजन में कहां करते हैं इसलिए मस्वयम ही भोजन ले आई फिर तो अब भोजन के बाद ही व्यापार होगा, अब कुछ समय बाद आई लेकिन कल्यान भाई मेरा वो बुड़ तो दे दो भोजन काल के बाद आकर ले जाना भोला दास ठीक है कल्यान भाई, चलता हूं मैं और भोला और अन्ने किसी की बाद का पुरा मतमान लाद कहने वाले तो कहेंगी, मुझे उनकी कोई चिंता नी चिंता वो करेंगे जिनको चिंता करने के आवशकता है आप क्यों करेंगे? सही है, मैं क्यों करूँ? चिंता करने की वोई आवशकता नहीं, अर्थात? अर्थात ये, कि ईश्वर सब देखते हैं, सब का सुनते हैं उनके घर पे देर है, अधेर नहीं आप अब भी नहीं समझें? नहीं स्वामी, ईश्वर ने हमारी सुन ली आप पिता बनने वाले हैं और मैं मां मैं मैं निच्टा बननुगा? हाँ सच्ते कहीरियों, हिंदुबधी सच्त मैं मैं दनने करो क्या भी निच्टा बनने करोगे, क्या गुटल नहीं लोगे? अरे कल्यान भाईया भी आप नहीं तो मुझे लोटा है था, भूल गया? अरे वो सब भूल जाओ, आओ शिग लोता करो, आओ आओ जल्दी आओ अच्छा, आता हूँ भाईया, आता हूँ ये लो ये लो ये कुर लो, हरे जोला खोलो ये लो यही चाहते दर तुम सुरो वीशवर के घर में देर है अंधेर नहीं सच्चे मन से मांगो तो सब कुछ मिलता है अरे लो और लो देख क्या रहे हो लो जो लगो लो और घरजा की भावीजी से कहना कल्यान भईया ने कहा है तुमारे लिए खीर बनाए जाओ जाओ यापार का नियम होता है कल्यान भईया ना अधिक दो और ना अधिक लो अभी तो आपने समझाया था मुझे फिर यह अचानक इतना बड़ा बदलाव धन कमानी की लालसा मिट गई है क्या अरे नहीं भई वो तो और ज्यादा वगुना बढ़ गई है और बहूत दन कमाओंगा बहुत धन कमाओँगा क्योंकि जीवन सबसे बड़ा धन मझे बिलनेवाला है मैं पिता बनने वाला हूँ अरे लेखन भाई, मैं पिता बनने वाला हूँ आपने संतान के भाग्य से और भी धन बढ़ेगा बहुत संतान प्राप्ति का आनन कुछ ऐसा था कि वो कल्यान जो अधिक्ता में विश्वास नहीं रखता था अब सबको दोनों हातों से सब कुछ बांट रहा था वो बड़ी ही समझदारी का परिचह दे रहा था समझदार होने का अहंकार कभी-कभी जीवन का विकार बन जाता है दे कल्यान भाईया तुमारा जबकी लेने का समय हो गया भाईया इससे पहले कि तुम्हारी आख लगे मुझे मेरा सामान दे दू कि आभी नहीं बोलादास अब सूर्य देव भी सर पर आ गये हैं इत्रा का समय हो गया और तुम तो जानते हो बोलादास अनुशासन मेरा सबसे तोड़ा गुन है को थोड़ी समय बाद है कि अरे अरे कल्यान भीया कि उचित है किन्तु अनुशासन कहीं बढ़कर शासन ना बन जाए तुमारी संतान ये बास समझ पाएगी या नहीं ये तो बविश्य ही बताएगा अरे मेरा पुत्र अनुशासन भी मानेगा और मेरा शास वा कल्यान भीया वा कितना गुणी है तुमारा पुत्र हो आया तो जैसे तुमारा तो भाग्योदै ही हो गया कितना होनार और कितना अनुशासित है वो हां भाई ऐसा व्यपारी तो हमने कभी देखा ही नहीं इतने कम आयू में 108 स्थानों पर उसमें अकना व्यपार बढा लिए इतना यश्जवी पूत्र ऑगर तो आप धन्य हो गए कल्यान वाई आपके दर्की तो जितनी प्रसन सा की जाए कम थीए जैसा पिता वैसा ही पूति व्यापारी भी अनुशासित भी और धन्यान भी थी वा कल्यान वा मित्र कल्यान ये तुम्हारे ही सिखशह है जिस कितना सुन्दर सुपन था इसे सत्य भी बनाऊंगा कल्यान भईया तुमारी जबकी पूरी हो गई हो तो मेरा सामान दे दो भईया हाँ कि मैं अंदता आलेलो भूलोदास आओ आओ आता हूं बही आता हूं हो ट्क हाँ हुआ अतीने आन्न देत क्यो हुआ भाई अए क्यों न अनत हु आन दि मेरा पुत्र बंचे भी बढ़ा भ्यापाजी के नेगा पर मैं सुख और सम्रिद्धी में विश्राम ही विश्राम करूँगा। स्वामी, पेड के लगते ही भलकी इच्छा करना क्या उचित है। उचित और अनुचित का भेद करना तो यक्ति पर निर्भर करता है। कोई भी कार्य समय आने पर ही शोबा देता है। और कल्यान अभी से ही अपने पुत्र को शिक्षा देने, और व्यापार सिखाने की तैयारी में जुट गया था। देखो, इंदुमती, क्या लाया हूं मैं? व्यापार की कोई सामगरी है क्या? अरे नहीं, व्यापार अब सिर्फ दुकान पर, यहां पर तो सिर्फ शिक्षा का सामान आएगा, गणिच्छास्त, खोगोल शास्त, भाषा शास्त स्वामी, पिता बनने के समय में आप अपनी शिक्षा की सोच रहे हैं। तुम समझी नहीं परिये, यह पुस्तके मेरे लिए नहीं, अपने होने वाले पुत्र के लिए हैं। कमायों में व्यापार करने के कारण, मेरी शिक्षा फूरी नहींगी। लेकिन मेरा पुत्र, वाल अवस्था में गुरू जनों से प्रत्तेक विशह सीखेगा। अरे तभी तो अपने व्यापार को आगे बढ़ा सकेगा। जनों से पहले ही पुस्तकों का ऐसा पहार लगाएंगे तो वो तो अभी से बहभीत हो जाएगा। नहीं नहीं बहभीत कैसे होगा। मेरा कल्यान का पुत्र है। वो तो बड़ी प्रसन्नता से सब सीखेगा। वो सब जान सीखेगा जो एक गापारी को चाहिए। देखा बत्र, अपने पिताजी को कितने उत्साहित है। हाण। हाण। बदाई वो बदाई, फुत्र हुआ है अरे कल्यान भाईया, आज तो ऐसे दान कर रहे हो, जैसे कोई साधान वियापारी नहीं, कोई बहुत बड़े राजा हो पुला दास, ऐसे ही आभाज हो रहा है, मुत्र हुआ है वो इतना यशस्वी होगा, मुझे राजा जैसा सम्मान दिलाएगा, उन्यवान, उन्यवान ही नहीं, प्रतिवाचाली होगा मेरा पुत्र, देखना तुम और इतना अप्ढ़ा वियापारी बनेगा, कि सभी राजों के प्रत्यकोले में उसका वियापार भी होगा, और नाम भी नाम तो होगा, किन्तू से पहले उसको देख दो लो, उसका नाम भी तो रखना होगा आपको सेखो, ठक जिसके जनन सेथ का आनन्दी थो, उसको देखा तक लहीं मैंने आरे आप शांत मत हो जाएए, आनन्द मनाइए, भूल बजाएए बढ़ाई हो ये इंडुमती, तुमने मेरे जीवन का सर्वशेष्ठ उपहार, मेरे पुत्र को मुझे देकर, मुझे पर बहुत बड़ा उपकार किया है बहुत दन्यवाद अब इसे शिक्षा देकर इसके और हमारे स्वरणिम भविश्य के लिए इसे तैयार करना मेरा दायतु है किसी के भी जीवन में बच्पन का आनन्द अनुखा होता है इसलिए वो युवा होने पर भी अपना बच्पन फिर से जीना जाता है कल्यान ने अपनी महत्व कांग्षा के कारण बल्लाल का बच्पन ही छीन लिया आयू से अधिक शिक्षा का बोज उसके कंधे पर डाल दिया जबकि माता पिता का धर्म और करतव्य है कि अपने पुत्र की पसंद का ध्यान रखे किसी भी बच्पन का भविश्य कोई नहीं जानता बल्लाल का भी भविश्य किसी को ग्यात नहीं था पुत्र बल्लाल उठो उठने का समय हो गया है प्रणाम पिता जी आज से तुम इसी समय पर गुरु कुल जाओगे आज से तुम्हारी शिक्षा आरम होगी जो आ गया पिता जी चलो स्नान कर लो जल कितना ठंडा है किन्तु मैं कुछ कहूंगा तो पिता जी को बुरा लगेगा ये लो पुत्र ये तुम्हारा भोजन है अपने पिता के समान भोजन करना मत भूलना आओ पुत्र मैं तुम्हें गुरु कुल पहुंचा दू नहीं पिता जी मैं स्वम चला जाओंगा आपके व्यापार का समय भी व्यर्थ नहीं होगा आप मुझे मार्व दिखा चुके हैं बस आशिश दीजिए स्वामी आप चिंदा मत कीजे देवी मुझे पूर्ण विश्वास है ये गुरु कुल पहुशने में कोई भूल नहीं करेगा तो जाओ फुत्र विलम मत करो की वाद सेनी हैं ये अचेक है प्रणूघ की व्यर्ण साव मत म करें रहुशनी के रहक हैं इनले आप साम है ये बस्ते हुशनी से वाद सेठीक व्यादम ली है वाद कर विलम दुन करेश रहS Regular वे भłyले की वेश्ड़ है अ-ओ्यरुशनीावे रुकिये मैं आपकी साहता करता हूँ तुम तुम तो मां तर एक बालक हो क्या साहता हुरू करता हूँ मेरे पिताजी कहते हैं कि जो पडोस में छुपन छुपाई खेलते हैं वो अभी भी बालक हैं मैं तो बड़ा हो गया हूँ देखिये तयार होकर भूजन लेकर गुर्कुल जा रहा हूँ मैं अभी आपकी साहता करता हूँ दन्यवाद पुत्र मेरी साहता करने के लिए रुक्यो श्रीमान रुक्यो श्रीमान उत्र बस इस केट के लिए रोकते हैं तुमने मुझे ऐसे तुना जाने कितने कीट प्रती दिन कुछलते होंगे मेरे पहिये से कीट छोटा है तो क्या हुआ प्रभू के दिये प्राण भी तो इसमें है तो इसके प्रती भी हमें सचेत रहना चाहिए ना क्योंकि संसार में प्रतीक जीव कमेतव है मैंने पुस्तकों में यही पड़ा है इतने ग्यानी हो और कह रहे हो कि गुरु कुल में आज तुम्हारा प्रतम दिन है हां क्योंकि पढ़ना तो मैंने गुरु कुल जाने से पहले ही सीख लिया था जाओ तुम इस व्रिक्ष के नीचे शुरक्षत रहोगे अब चलांग मारकर फिर मारक पर मत पहुंच जाना नहीं तो कुछ ले जाओगे अपना ध्यान रखना अब क्या हुआ क्यों रोक रहो मुझे ओ तुम्हें भूक लगी होगी लो ये खालो इससे पहले कि तुम मुझे प्यास की कारण रुको मैं तुम्हारे लिए जल ले आता हूं अब अपना ध्यान तुमें स्वेम रखना होगा मैं जाता हूं उस दिन बल्लान ने अंजाने में जिंगुर कीट को दुर्वा और जल दिया किंतो उसे ये ग्यात नहीं था कि वस्तुत ये दुर्वा और जल उसने प्रभु महा गनादीपती को अर्पित किया है उसके इस सुकर्म के कारण उसके जीवन में एक महत्वपूर्न घटना घटने वाली थी अब अब